Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस video के अंदर बात करने वाले हैं कि आप किस तरह से अपने Absher account का मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं। इससे पहले भी मैं एक वीडियो बना चुका हूं इस बारे में, लेकिन उसमें प्रोसेस थोड़ा सा लंबा है। लेकिन आज इस video के अंदर जो मैं तरीका बताने वाला हूं वो सबसे आसान है। आपको बस इतना करना है कि आपको अपना इकामा नंबर इंटर करना है और जो भी नया मोबाइल नंबर इसमें आप लिंक करना चाहते हैं, अपने Absher account में ऐड करना चाहते हैं, उसको इंटर करना है और फिर आपके नए मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, आपको उस ओटीपी को वेरीफाई कर देना है। उसके बाद फिर आपका नया मोबाइल नंबर इसमें ऐड हो जाएगा। चाहे पुराने वाले मोबाइल नंबर आपके पास हो या ना हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उसमें आपका कोई ओटीपी नहीं आने वाला है। तो किस तरह से आपको चेंज करना है, इसके लिए हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पर चलेंगे और आगे का प्रोसेस हम वहाँ पर जानेंगे। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको अपना प्ले स्टोर ओपन करना है और प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको सर्च बार में टाइप करना है Nafath, N A F A T H. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये नफ़ात एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप इंस्टॉल कर लेंगे उसके बाद आपको ओपन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ओपन करेंगे यहाँ पर आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, तो यहाँ पर वाइल यूजिंग the app पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इसमें क्लिक करेंगे फिर यहाँ पर आपको अलाउ पे क्लिक करना है। जैसे आप अलाउ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नीचे आप एक ऑप्शन देख सकते हैं जिसमें लिखा हुआ है अल-इदादात और सेटिंग का आइकन बना हुआ है। तो सिंपली आपको उसमें क्लिक कर देना है। जैसे आप उसमें क्लिक करेंगे यहाँ पर अल-लुगा के नीचे अल अरबिया और इंग्लिश का ऑप्शन देख सकते हैं, तो आपको यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ऊपर आप यहाँ पर देख सकते हैं Absher सेल्फ सर्विस सर्विसेज, तो इसमें आपको क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर जो आप देख सकते हैं Absher सेल्फ सर्विस सर्विसेज। उसके बाद यहाँ पर बीच में आप एक ऑप्शन देख सकते हैं update your digital identity number Absher, तो आपको सिंपली इसमें क्लिक कर देना है update your digital identity number. जैसे आप उसमें क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना नेशनल आईडी यानी इकामा नंबर इंटर कर देना है। जो भी आपका इकामा नंबर हो वो यहाँ से आपको इंटर कर लेना है। जैसे आप अपना इकामा नंबर इंटर करेंगे उसके बाद फिर यहाँ पर enter your new mobile number, जो भी मोबाइल नंबर आप इसमें ऐड करना चाहते हैं, न्यू मोबाइल नंबर आप इसमें अपने Absher account पे लिंक करना चाहते हैं, उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। लेकिन आपको इस बात का ख्याल रखना है कि जो भी आपका मोबाइल नंबर हो विदाउट ज़ीरो के साथ आपको यहाँ पर इंटर करना है, क्योंकि कंट्री कोड पहले से यहाँ पर सिलेक्टेड है। तो जो भी आपका नंबर हो बगैर ज़ीरो के आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। जैसे आप अपना मोबाइल नंबर इंटर करेंगे उसके बाद नीचे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे उसके बाद फिर जो भी न्यू मोबाइल नंबर आप इसमें इंटर करेंगे उसमें एक ओटीपी आएगा, तो उस ओटीपी को यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। जैसे ही आप वो ओटीपी इंटर करेंगे उसके बाद फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना फेस रेडी रखना है वेरिफिकेशन के लिए। तो यहाँ पर सिंपली आपको नीचे एक नेक्स्ट का ऑप्शन दिखेगा, आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप उसमें क्लिक करेंगे तो आप अपने फेस को इसके करीब लेकर आएंगे, इसके बीच में लेकर आएंगे और जब ये ग्रीन हो जाएगा आपको इसमें क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप उसमें क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं your Absher mobile number has been successfully changed.
Check after ten minutes. तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपका Absher mobile number successfully change हो चुका है। आपको 10 मिनट के बाद चेक करना है। किस तरह से चेक करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो जब 10 मिनट हो जाएगा उसके बाद फिर आपको चेक करना है। इसके लिए आपको अपने ब्राउज़र पे आ जाना है, क्रोम ब्राउज़र पे, और यहाँ पर Absher टाइप करके Absher सर्च कर लेना है। जिस तरह से आप Absher पे लॉगिन होते हैं इस तरह से Absher पोर्टल पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप उसमें क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपने Absher account का यूज़र आईडी दे सकते हैं या फिर इकामा नंबर आप यहाँ पर दे सकते हैं। इकामा नंबर और नीचे Absher का जो भी पासवर्ड होगा वो आपको पासवर्ड की जगह इंटर कर देना है। जिस तरह से आप Absher में लॉगिन होते हैं उस तरह से यूज़र आईडी और पासवर्ड इंटर करके या फिर इकामा नंबर इंटर करके आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे, जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी आप नया मोबाइल नंबर इंटर करेंगे उस नंबर को आप यहाँ पर उसका लास्ट का चार डिजिट नंबर यहाँ पर आप देख सकते हैं। यानी जो ये ओटीपी आएगा ये अगर आपके न्यू मोबाइल नंबर पर आ जाता है उसका लास्ट चार डिजिट यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इसका मतलब ये है कि आपका मोबाइल नंबर चेंज हो चुका है। अगर पुराने वाले में ही आता है तो इसका मतलब ये है कि चेंज नहीं हुआ है। तो यहाँ पर जो भी आपके Absher के साथ मोबाइल नंबर लिंक हुआ है उसका चार डिजिट का नंबर यहाँ से आप देख सकते हैं और आप चाहे तो Absher में लॉगिन हो सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने Absher account का मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।